सोवे गफलत के माते, जागु जागु उठी जागु रे। और कोई तोर काम न आवे, गुरु चरणन उठी लागु रे। उत्तम चोला बना मोला, लगत दाग पर दाग रे। दुई दिन का गुजरान जगत में, जरत मोह की आग रे। क्या सोवे गफलत के माते, जागु जागु उठी जागु रे। और कोई तोर काम न आवे, गुरु चरणन उठी लागु रे। तन सराय में जीव मुसाफिर, करता बहुत दिमाग रे। रैन बसेरा करील डेरा, चलन सबेरा ताक रे। क्या सोवे गफलत के माते, जागु जागु उठी जागु रे। ये संसार विषय रस माते, देखो समझी विचार रे। मन भवरात जी विष के बन को, चलो बेगम के बाग रे। क्या सोवे गफलत के माते, जागु जागु उठी जागु रे। और कोई तुर काम न आवे, गुरु चरणन उठी लागु रे।
केंचुली कर्म लगाई चित में, हुआ मनुष्य ते नागरे। बैठा नहीं समुझ सुख सागर, बिना प्रेम बैराग रे। क्या सोवे गफलत के माते, जागु जागु उठी जागु रे। और कोई तुर काम न आवे, गुरु चरणन उठी लागु रे। साहेब भजे सो हंस कहावे, कामी क्रोधी कागरे। कहे कबीर सुनो भाई साधो, प्रगटे पूरण भाग रे। क्या सोवे गफलत के माते, जागु जागु उठी जागु रे। और कोई तुर काम न आवे, गुरु चरणन उठी लागु रे। साहेब Sant Kabir Saheb ji इस भजन के माध्यम से समझा रहे हैं कि ऐ मनुष्य जाग जाओ और सदगुरु साहेब जी के चरणों में लग जाओ। जो तुम गर्भावस्था में सतपुरुष जी से विनती करते हो कि बाहर जाने पर भक्ति करोगे, जब बच्चा जन्म लेता है तो कहाँ कहाँ कहता है और सब भूल जाता है। बच्चे को इसलिए बच्चा नाम दिया जाता है कि वह सभी चीज़ों से बचा रहता है और जैसे जैसे बड़ा होता है इतनी चीज़ों में लिप्त हो जाता है कि लोग पसंद करना कम कर देते हैं। इसलिए सदगुरु की भक्ति से जो आपने वादा किया था उसको पूरा करना है और सदगुरु की भक्ति करनी है। इस जीव को पार तभी पार किया जा सकता है भक्ति के द्वारा। साहेब बंदगी साहेब।